हेलो फ्रेंड्स, मैं अमिता आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल एक एच अमिता में। आज मैं आपको बताऊँगी कि मटर में अगर कीड़े पड़ जाएँ तो क्या करें। मटर में हम देखते हैं कि बहुत ही जल्दी कीड़े पड़ जाते हैं, तो मटर को हम कैसे साफ़ करके इसका रीयूज़ कर सकते हैं वो आज मैं आपको दिखाऊँगी। तो ये देखिए, मटर में देखिए कीड़े पड़ गए थे, तो मैंने मटर में रात भर पानी डालकर भिगोकर इसे रख दिया था और अब मैंने इसे धो के साफ़ कर लिया है। और अब मैं इसे थोड़ा-थोड़ा लेकर इसे आ, किसी भी भारी चीज़ से इसको प्रेशर देकर इसे हम आ, जो इसका आ, मटर के जो छिलके हैं उन्हें अलग कर लूँगी और उसमें से जो मटर के दाल हैं उसको अलग कर लूँगी। तो ये देखिए, बहुत ही ईज़िली जो है मटर के जो दाल है वो अलग निकल रही है और जो उसका छिलका है वो अलग निकल गया है। तो इसी तरह से अब हम आ, सारे मटर के जो छिलके हैं उन्हें निकाल लूँगी और मटर के दाल अलग निकाल लूँगी। तो ये देखिए, मैंने मटर और उसके जो छिलके हैं उसको मैंने फोड़ के अलग कर लिए हैं। और अब मैं एक थाली ले रही हूँ, बड़ी थाली ले रही हूँ और इसमें हम खूब सारा पानी डालेंगे और पानी डालकर इसे हम मसल के धुलेंगे। इस तरह से मसल के धुलने से इसके जो कीड़े वाले जो भाग है वो भी इज़ली जो है वो निकल जाएँगे और छिलके भी अलग से निकल जाएँगे और हम उसमें से मटर की दाल आराम से निकाल लेंगे। तो अब हम लेंगे एक बर्तन और उस बर्तन में इस दाल में से इसमें का जो वेस्ट पानी है वो निकाल लेंगे और जो है मटर का छिलका, देखिए बहुत ही ईज़िली जो है छिलका निकल रहा है। तो इसी तरह से हम इसमें चार से पाँच बार हम पानी बदलते जाएँगे और इसको हर बार ऐसे ही मसल के धुलते जाएँगे ताकि जो भी छिलके चिपके हों उसमें दाल में वो ईज़िली निकल जाए। ये देखिए दाल काफ़ी हद तक साफ़ हो गई है। और अब मैं इसमें फिर से एक बार एकदम साफ़ पानी डाल रही हूँ और इसको जो है फिर से मसल के धोऊंगी।
और अब ये देखिए, ये दाल के जो छिलके हैं वो पूरी तरह से निकल गए हैं और दाल जो है मेरा बिल्कुल साफ़ हो गया है। तो अब इससे हम इंस्टेंट कुछ भी बना सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसे तेज़ धूप में सुखा के 10 से 15 दिन के लिए आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब मैंने जो ये दाल साफ़ करके लिया है, अब उससे मैं बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी टिक्की। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी मटर की दाल और अब मैंने इसे पीस लिया है। और अब मैंने लिया है जीरा एक चम्मच, चार से पाँच हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बारीक कटा हुआ प्याज और दो आलू। और आलू को हम मैश कर लेंगे। अब ये अच्छे से मैश हो गया है। तो अब मैं इसमें ये जो दाल को पीस कर रखा था उसको इसमें हम डालेंगे। और अब डालेंगे हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज और जीरा। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अब सभी सामग्रियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मेरा जो पेस्ट है वो तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें हाथ में ऑयल लगा के सारी टिक्कियों को तैयार कर लेंगे। अगर आपका पेस्ट गीला हो गया हो तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर या बेसन डाल सकते हैं। और अब हम चढ़ा देंगे पैन और उसमें देखिए मेरा पैन गर्म हो गया तो मैंने इसमें टिक्की डाल दी है। अब टिक्की जो है एक साइड हो गई है तो अब हम इसको एक एक करके पलट देंगे ताकि दूसरे साइड भी अच्छे से ये सिक जाए। इसी तरह से हम बराबर से इसको पलटते जाएंगे ताकि दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से सिक जाए टिक्की। तो ये देखिए मेरी टिक्की एकदम तैयार है, बहुत ही अच्छा कलर आया है। तो अब इसको हम निकाल ले रहे हैं। तो इसी तरह से हम सारी टिक्कियों को तैयार कर लेंगे।
तो ये देखिए मेरी आ, मटर की दाल की टिक्की तैयार है। आप इसे चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.